जय हिंद दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडियन प्रीमियर लीग के बारे में। तो दोस्तों, इस लीग का मैच नंबर सेवन होने वाला है, जो कि कल शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा। तो दोस्तों, मैं इसी मैच की पाँच टीम की कॉम्बिनेशन प्लस में आपको match detail, pitch report, player analysis, साथ में आपको टीम कंपेरिजन और दोस्तों मैच विनर, टॉस विनर, उसके साथ में आपके ड्रीम प्लेयर, जो मैच में ड्रीम प्लेयर रहने वाले वो सारा कुछ दोस्तों डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। अगर आप इस मैच में जीतना चाहते हैं तो जरूर इस वीडियो को जरूर देखेंगे। दोस्तों, आपको इस वीडियो के अलावा कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, इसी वीडियो में आपको सारी डिटेल मिल जाएगी और 100% विनिंग टीम आपको मिल जाएगी। तो वन बाय वन मैं सारी बातों पे डिस्कस करूंगा। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो वीडियो के आगे पार्ट में बढ़ते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो वीडियो को जरूर दोस्तों लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर रेगुलर जीतना चाहते हैं। इस इस चैनल पर जो कॉन्टेंट मिलती है और जो टीम मिलती है वो आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग करवाती है। तो दोस्तों, अगर विनिंग करना चाहते हैं इस IPL में, कुछ पैसे कमाने चाहते हैं तो दोस्तों हमारा चैनल आपको जरूर ही जरूर से विन करवाएगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फॉलो कर लें इंस्टाग्राम ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में, ताकि आपको फर्दर अपडेट्स और कोई भी अपडेट्स नहीं छोड़े, ताकि मेरे से जुड़े रहें दोस्तों और आप इजीली विन करते रहें इस IPL में। तो दोस्तों चलते हैं, पहले जो मेरी पांच टीम की कॉम्बिनेशन रहेगी वो कौन सी कहाँ पे लगानी है उसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो मेरी पांच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है उसमें से पहला टीम आपको हेड टू हेड में लगाना है, जो आपको हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट जिताएगा वो मेरी पहली टीम होगी। दूसरी टीम आपको मिनी जीएल जिताएगी, जिसमें तीन चार पाँच वाले जो लीग होते हैं, छोटा लीग होता है, छोटा मिनी जीएल होता है, जिसको जीतने के लिए आपको ये टीम आपको इजीली विन करवा सकती है। और तीन कॉम्बिनेशन आपको और मिलेगा जो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है, मतलब रिस्की टीम्स होंगे। तो ये दो सेफ टीम आपको मिलेगी और तीन रिस्की टीम मिलेगी, कुल मिलाकर पांच कॉम्बिनेशन हो जाती है। तो ये पांचों कॉम्बिनेशन को मैं वीडियो के अंत में दिखाऊंगा, उसके साथ मैं डिस्कस भी कर लूंगा कौन से प्लेयरों को आप चेंज कर सकते हैं। उससे पहले मैं दोस्तों यहाँ पे पहले पिच की रिपोर्ट बताता हूँ। तो चलते हैं पिच की रिपोर्ट, टीम कंपेरिजन और टॉस के ऊपर कि कौन मैच जीतेगा, कौन टॉस जीतेगा। तो दोस्तों जो ये मुकाबला है वो आपका बार बार बारह बार ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेला जाएगा, जो कि मुंबई में स्थित है, जहां पे जो एवरेज स्कोर निकल रही है वो एक सौ पचासी रनों की एवरेज स्कोर निकल रही है। मतलब ये हुआ कि इस पिच पे बैटिंग अच्छी खासी होगी, सूखा पिच रहेगा और दोस्तों यहाँ पे बैटिंग अच्छी खासी होने वाली है। तो आपको थोड़ा बैटिंग को फेवर करना पड़ेगा थोड़ा सा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बैटिंग अच्छी खासी हो रही है। जो पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पे हुआ था वहाँ पे दोस्तों मुंबई ने एक सौ सतहत्तर रनों का स्कोर बनाया था पांच विकेट के नुकसान पे, लेकिन उसको चेस करने उतरी दिल्ली की टीम इसी ग्राउंड पे एक सौ उन्यासी का स्कोर बनाई और दोस्तों वो मात्र छः विकेट के नुकसान पे और इस मुकाबले को जीत गई दिल्ली की टीम। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि आपने चेसिंग करने वाले की टीम को थोड़ा सा यहाँ पे फेवर है और दोस्तों जो बैटिंग यहाँ पे अच्छी खासी होती वो भी ध्यान में रखेंगे। और एक बात और ध्यान में रखेंगे कि यहाँ पे स्पिनर्स को थोड़ा सा फोकस करेंगे, क्योंकि स्पिनर्स विकेट्स ले रहे हैं इस IPL में और इस मैच में भी विकेट लेंगे, क्योंकि सूखा पिच है और स्पिनर्स को थोड़ा मदद करता है, तो स्पिनर्स को आप थोड़ा फोकस करेंगे आपको फायदा होगा। और जो ऑलराउंडर स्पिनर्स हैं उन पर ज़्यादा फोकस करेंगे, जैसे कि जडेजा आपको देखने को मिलेंगे, करुणाल पांड्या देखने को मिलेंगे, उन पर थोड़ा सा फोकस ज़्यादा करेंगे क्योंकि स्पिनर्स को यहाँ पे मौका मिल रहा है और विकेट्स भी ले पा रहे हैं। तो ऑलराउंडर की तरफ आप देखेंगे तो आपको बैट्समैन भी मिलेंगे और यहाँ पे बॉलर्स भी मिल जाएंगे। तो ध्यान में रखेंगे ये बातों को, अगर जब आप टीम देख रहे हैं मेरी टीम या फिर अपना टीम लगाएंगे उस टाइम भी ये बातों को ध्यान में रखेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, ये तो मेरी आपकी पिच की बात हुई। यहाँ पे आप बात कर लेते हैं जो वेदर कैसा रहेगा। तो दोस्तों वेदर क्लियर स्काई रहेगी, टेम्परेचर आपको 31 के आसपास देखने को मिलेगा और थोड़ी हवा भी चलेगी, तो वो भी ध्यान में रखेंगे, उसी के हिसाब से अपना टीम बनाएंगे। अब चलते हैं दोस्तों आपको टीम कंपैरिजन दिखाते हैं कि कौन सी टीम तगड़ी है। तो दोस्तों रिसेंट की पांच मुकाबले की बात करें तो हालांकि दोस्तों लखनऊ की टीम तो पूरी की पूरी नई है, तो वो मात्र एक ही मुकाबला इस IPL में खेली है, ये पहला इनका मुकाबला है जो कि लॉस कर कर आ रही है। वही बात करें दोस्तों रिसेंट के पांच मुकाबले चेन्नई की, तो दोस्तों रिसेंट के चेन्नई के जो पांच मुकाबले हुए हैं वहाँ पर दोस्तों ये तो आपके चार मुकाबले पिछले IPL के जो लास्ट चार मुकाबले खेले होंगे वहाँ पर दो मुकाबले ये विन किए थे और दो मुकाबले लॉस किए थे, और ये पहला मुकाबला भी खेली है जो इस IPL की वो भी लॉस की है। तो यहाँ पे सीएसके की जो स्टार्टिंग हुई है वो थोड़ा यहाँ पे फ्लॉप हुआ है, थोड़ी सी कमज़ोर टीम साबित हुई है। हालांकि दोस्तों मुझे लगता है कि इस मैच में पुश बैक करेगी और फेवरेट टीम तो ये रहेगी रहेगी, और अगर हम मेरे प्रेडिक्शन से चलेंगे तो सीएसके इस मैच को जीतेगी और टॉस को भी सीएसके ही जीतेगी, ये मेरी प्रेडिक्शन है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो लखनऊ की टीम है वो भी कमज़ोर नहीं है, लेकिन खूब लड़ेगी, बट यहाँ पे चेन्नई मुझे लगता है इस मैच को जीतेगी, ये मेरी प्रेडिक्शन है। आप इस प्रेडिक्शन को फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों टॉस को भी यहाँ पे चेन्नई जीतने वाला है। अब चलते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे मेन कंटेंट जो कि टीम कंपैरिजन और यहाँ पे ड्रीम प्लेयर कौन होने वाले इस मैच के, उस पर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ड्रीम प्लेयर मैं बताऊं तो इस मैच में आपके केएल राहुल होने वाले हैं, डी कॉनवे आपके ड्रीम प्लेयर होने वाले हैं, साथ में आपको यहाँ पे गायकवाड़ होने वाले हैं और दोस्तों डी चमीरा, उसके साथ DJ Bravo, Quinton de Kock, A Milne, Ravi Bishnoi, A Khan और यहाँ पे आर जडेजा आपके इस मैच के की प्लेयर होने वाले हैं। एक करुणाल पांड्या को भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि वो बॉलर्स हैं, इसलिए मैं उनको बोल रहा हूँ क्योंकि स्पिनर्स भी करते हैं और अच्छा स्पिनिंग करते हैं वो। अब चलते हैं दोस्तों आपको टीम दिखाते हैं कि इस मैच में कैसी टीम लगानी है। तो दोस्तों ये मेरी पहली टीम है जिसको मैंने हेड टू हेड के लिए डिजाइन किया। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि मैंने चेन्नई की तरफ से चार बैटिंग के ऑप्शन रखे हैं और वही दोस्तों बात करें लखनऊ की टीम, तो लखनऊ की टीम के तरफ से भी मैंने चार ऑप्शन रखे हैं। बॉलिंग के ऑप्शन एक लखनऊ के तरफ से ज़्यादा है, लेकिन दो स्पिनर और तीन फास्टर के साथ ये जो जो आपको टीम दिख रही है वो हेड टू हेड के लिए बहुत ही अच्छी टीम है। इस टीम से आप जरूर जाएं दोस्तों, आप इजीली विन कर पाएंगे दोस्तों हेड टू हेड का मुकाबला। अगर थोड़ा चेंज करना चाहेंगे तो आप वाइस कप्तान चेंज कर सकते हैं, एक यहाँ पे रायडू को भी ट्राई कर सकते हैं या फिर जडेजा के साथ जा सकते हैं जो कि और भी ऑप्शन है, या फिर दोस्तों गायकवाड़ भी आपके के पास ऑप्शन में होंगे। जो आपके अपोनेंट होंगे वो गायकवाड़ को ट्राई करेंगे और साथ ही साथ क्विंटन डिकॉक को ट्राई करेंगे। लेकिन आपको मैं इन तीनों के ऑप्शन में छोड़ रहा हूँ, इन तीनों ऑप्शन में आप जा सकते हैं। मुझे लगता है डी, डी कॉनवे ठीक है, आप यहाँ पे जडेजा के साथ भी जा सकते हैं। तो ये मेरी पहली टीम है जिसको आपको हेड टू हेड में लगानी है और साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को आपको जीएल और मिनी जीएल में भी ट्राई कर लेनी है, वहाँ भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन डेडिकेटेड ये टीम आपको हेड टू हेड की है, तो हेड टू हेड में इस टीम को ज़्यादा फोकस देंगे। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो दोस्तों ये मेरी दूसरी टीम है जहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने मिचेल सेंटनर को जगह दिया है और जडेजा को यहाँ पे मैंने रिप्लेस किया है, उनके जगह पे मैंने उथप्पा और यहाँ पे सेंटर को जगह दिया है और एडम मिलने को इस मैच में मैंने जगह दिया है। इस टीम में देख पा रहे हैं कि मैंने मनीष पांडे को भी जगह दी, थोड़ी सी यूनिक टीम है, थोड़े कम परसेंटेज वाले प्लेयरों को मैंने जगह दिया है और दोस्तों आपको मिनी जीएल जिता पाएगी ये टीम। तो यहाँ पे अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो अपने तरफ से कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जाकर ईजिली विन कर सकते हैं। दोस्तों अभी फाइनल अपडेट आई नहीं है, कोई प्लेयर्स अगर नहीं खेलते हैं, कोई प्लेयर नहीं आएंगे तो मैं अपडेट करके आपको दे दूंगा टेलीग्राम पे, उसके लिए आप बेफिक्र रहेंगे। हालांकि यहाँ पे कॉम्बिनेशंस को देखेंगे और अच्छे से समझेंगे दोस्तों। तो ये मेरी दूसरी कॉम्बिनेशन थी जिसको आपको मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में लगानी है। अब चलते हैं दोस्तों, तीन कॉम्बिनेशन आपको और दिखाते हैं जो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है। तो दोस्तों डीजे ब्रावो पिछले मुकाबले में भी चले थे और इस मुकाबले में भी मुझे लगता है दो विकेट लेंगे। पिछले मुकाबले में मैंने कप्तान बनाकर आपको दिया था और इस मुकाबले में भी मैंने कप्तान बनाया है। हालांकि दोस्तों आप चेंज भी कर सकते हैं, एडम मिलने को भी जगह दे सकते हैं और अंबाती रायडू को भी ट्राई कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों मैंने यहाँ पर ट्राई किया है वाइस कप्तान क्विंटन डिकॉक और कप्तान मैंने डीजे ब्रावो को। डीजे ब्रावो दोस्तों विकेट्स लेते हैं क्योंकि ये डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं और डेथ ओवर में जो बॉलिंग करते हैं वो विकेट्स पक्का ही लेते हैं, ये आपको पता ही होगा क्योंकि डेथ ओवर में बैट्समैन रन बनाने को देखते हैं और बॉलर विकेट्स लेने को देखते हैं, तो उसी के असमंजस में यहाँ पे विकेट्स मिल जाते हैं बॉलर्स को, तो ध्यान में रखेंगे ये बातों को। और दोस्तों यहाँ पे इस टीम को जरूर लगाएंगे, ये टीम आपको ग्रैंड लीग जरूर जिता सकती है और अच्छी रैंक में दिलवा सकती है। दोस्तों ये मेरी चौथी टीम है जिसको मैंने ग्रैंड लीग के लिए डिजाइन किया है, जहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने देश पांडे जैसे प्लेयरों को जगह दिया है और यहाँ पे सेंटनर जैसे प्लेयरों को जगह दिया है, लुइस है यहाँ पे, के राहुल है। तो ये टीम थोड़ी सी बॉलर को डेडिकेटेड करती टीम है। और यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने कप्तान एडम मिलने और वाइस कप्तान मैंने रवि बिश्नोई को बनाया है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं। करुणाल पांड्या आपके ऑप्शन में है, यहाँ पे मिचेल सेंटनर भी ऑप्शन में है, तो ट्राई कर सकते हैं। ऑप्शंस की आपके पास कमी नहीं है, लेकिन ये ऑप्शंस भी सही हैं, इस ऑप्शन के साथ भी आप जाकर ईजिली विन कर सकते हैं। और दोस्तों ये मेरी आखिरी टीम है जहां पे देख पा रहे होंगे जडेजा को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान मैंने ए खान को बनाया है। बॉलिंग के ऑप्शन देखेंगे तो मैंने इस टीम को बॉलिंग के ऑप्शन की तरफ से डेडिकेटेड किया है लखनऊ को, और बैटिंग के ऑप्शन में देख पा रहे हो कि मैंने मैन मेन बैट्समैन को रखा है लखनऊ के तरफ से और बाकी के बाकी बैट्समैन यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे कि चेन्नई के तरफ से हैं। तो ये भी टीम बहुत ही अच्छी है, इस टीम से भी आप ग्रैंड लीग जीत पाएंगे। थोड़ी चेंजेस अपने तरफ से करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, लेकिन आपको बखूबी आइडिया हो गया होगा कि कौन सी टीम कहाँ पे लगानी है और कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, तो वो ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे और दोस्तों इस वीडियो से ज़रूर आप विनिंग कर पाएंगे। अगर आप दोस्तों इस वीडियो से फ़ायदा होगा तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे अपने दोस्तों तक और सभी को जीतने का मौका देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।